जो पैसा पकड़ा है, वो मेरा फर्म का पैसा है, जो कैस पकड़ा गया है और सराब बिकरी का पैसा है, क्योंकि सराब बैपार में सारा सेल कैस से होता है, या पैसा को कांग्रेस पार्टी तथा अन राजनेतिक दोलों से कोई इस पैसे का कोई सम्मन नहीं है, सबसे पहले, तो मैं अपना बेग्राउंड दे जयता हूं, कि मैं तकरिबन 30-30 साल से शक्रियर आनएटी में हूं, उच्रानएटी में तो वनें 177 हुए हूं, लेकिन मैं शक्रियर आनएटी में, मैं 30-30 साल थे हूं, अरी अप मेरा पहला ऐसा वर्दात हुआ मेरे साथ में, हमेशा चाहता था, कि मेरे पर कोई बिवाद नहाँ, लेकिन आज बिवाद खाड़ा हो गया, तो मुझे मजबूरन अपना और अपने परिवार के बारे में, मैं जनकारी देना चाहता हूं, मेरे बड़े भाई, सुपतात साहु, दो बार रांची के संचत रहें, और उसके बात हम लोगों ने काफी कुछ भिकार के काम किया हूँ, लोहर दगाह हो, रांची हो और अन जगह में हम लोगों ने उरिटा हो, जगह जगह हम लोगों ने काफी हम लोग कुछ किया और हमारे पिता जी सोरगे राय साहब बलते साहू वो कि काफी गरीबों का मदद करते थे समाद सेवा करते थे और हम लोगों ने कॉलेज इसकूल काफी सारा खोला हम लोगों ने लेकिन आज इस तरह से जो हो रहा है तो मुझे काफी दुख पहुंची है और मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि जो पैसा बचरा है वो मेरा फ्रम का पैसा है हम लोग स्राप का बैसाएं में तक्रीबन हमसुत जहां कि 100 साल से भी उपर हो चुका है और उसकी सारी जनकारी मैं आपको दे जा रहा हूं कि इन सौ साले में हम लोगों को ने चारका काफी कुछ किया, काफी रेवनु दिया, आज इस तरह से हो रहा, तो मुझे काफी चोट पहुंची है, और मैं चाहता हूं कि इसका, मैं अपने तरफ से इसका खुलाता कर दूँ मैं लोगों को जनकारी मिले, और मैं दिल्ली में ही था, आप लोगों से मिलना चाहता था, लेकिन कुछ परचिती ऐची आगे थी, आप लोगों के सामने आने मुझे सरम महसूस हो रही थी, और मैं रानिती छोड़ करके, मैं अपने बिजनेस में भी नहीं जादे ध्यान द तो मैं कुछ चीज जो हो अपने कंपनी वारे में अपने ब्योशाय का बारे में मैं पड़के बता दे रहा हूं, कि आप इसको तरह द्याम से आप इसको तो लिजेगा, तिके पहला पाउन्ट है कि हमारा जो परिवार है, एक तायुक परिवार है, बहुत बड़ा परिवा थे छे भाइए हैं और उनके बच्चे लोग भी हैं आज बच्चे लोग सब बैहसाई से जुड़े हैं और हमारा सौ साल से उपर का जो कंपनी है या फिर यह पुराना यह बिजनेस है और हम यह जो कैस का जो पकड़ा गया है यह हमारे कि बैपार सराब से समदित भर्मों का पैसा पकड़ा गया है हमारा परिवार पिछले सौ साल से अधिक से चलता आ रहा है तो हमारा जो भी कारोबार हो बिल्कुल परदेशी है आपकी जनकार के लिए में बता दू कि जो कैस पकड़ा गया है और सराब बिकरी का पैसा है क्योंकि सराब बैपार में सारा सेल कैस से होता है या पैसा या पैसा को कांग्रेस पाटी तता अन राजनेतिक दोलों से कोई इस पैसे का कोई संबन नहीं है जो की चर्चा में आया है इसके बारे में बता दर रहा हूं यह उन रूप से हमारे कंपनी का पैसा था और यह कैस मैं जिकर किया वह कैस से ही हमारा वैपार चलता डेली आप ल जानते हों कि सहराब जहां जहां भी बिजनेस होता हो वह कैस कही बिजनेस होता है तो वह कैस कही यह बिजनेस है हमारा और मैं हमारे फर्म के बता देता हूं कि बल्दे साहूच, उपरचाद साहू और चंच के नाम से हमारे है दुसरा है रिते साहूच यह तीनो फर्म हमार रिस्तदार के हैं इसके अलावे हमारे और भी सारे रिस्तदार लोग है उनके नाम से भी है यह फर्म जलता है जहां तक BPDL की बात जैसा है कि अकबार मीडिया के माधम से दिखाया जा रहा है वो कैस जो बरामत नहीं हुआ है वहां पर जो कैस को लोग बोलते हैं कि काफी मातरा में कैस वहां वरावद हुआ है वह हमारा डिकलरी वहां पर है वहां बनता भी है और वहां पर किसी तरह कभी कोई भी कैस नहीं पकड़ा गया जो भी पैसा मेडिया के माधम से मेरा दिखाया जा रहा है वो सारा पैसा मेरा नहीं है या पैसा मेरे परिवारत अंचमदीश फर्वों का है तो मैं आपको जनकारी दे रहा हूं कि जो भी चीज आप मैं पढ़कर बता वो विल्कुल सत है इसमें किसी तरह के भी कोई छीपान वाली बात नहीं है आप इसको इस पर आप को में को रूप से मैं कंफ्रिडेंस के साथ कर रहा हूं की इंकन टेक्स छापा मा रहा है तो इसकी सारे हिसाब किताब मैं हम लोगों को दूंगा है क्योंकि अभी बहुत सारा चीज है इसा हमको पता चला कि घरवाले से मैंने चर अभी पॉलिसी मेर्टर में कुछ पैसा रह्मनू दिया जाता उसके लिए भी कुछ पैसा वहाँ पर रखा गया था तो खर वो हमारे परिवारों वाले इंकन टेक्स के बीच का मामला हो परिवारों वाले इसको सफाई देंगे या पिर अपना जो भी चीज दिखाना वह इ है मैं सबको हम लोग उनकों मदख करेंगे और सारा चीज के जनकारी में जनता के सामरे रखूंगे जाकर है कि यह काला धन है कि नहीं है कि अभी मैं तो पहले बताया कि हम लोग का पास हर बिजनेस जो है इसमें कि जितना भी तरह के जो फर्म है हम लोग का परिवार कर नाम से हैं हम वो लोग कैसे काला धन इसको सो कर रहा है वो तो खर इंकम टेक्स इसी बताएगी इंकम टेक्स का जबाब आने तीजिए काला धने या सफेद धने वो तो इंकम टेक्स का जवाब देगी हिसाब हम पुजकिन बता नरहीं। मैं बिजनस मेंने में राजनीति में नहीं हुए। मैं विल्कुल इस शल्या सी कुछ मरा जमेस्ट आपको दोर हुए। कि वन्हुर्म करें वह कि को एक साल से अधाश्य की अलबे सМय कुछ भी आप याएं2010 आप कया पकुछ आप राजनीती में हैं, कॉंग्रेस पार्टी से जुड़े हुए, इसलिए आपका नाम ज्यादा लिया जा रहा है, तो क्या पार्टी से संबंध है या कुछ और? अब यह इनकर्टेस का छापा है, जी तरह से लोग इसको देख रही है, इसका पहराम हम को नहीं पता, लोग क्या सोच्था, क्या नहीं सोचते है, मैं किसी परीघार के उपर आरोप नहीं लगा रहा हूँ, लेकिन मैं यह एतना कह सकता हूं कि यह कांगरस पार्टी आया या राहनितिक पार्टी का पैसा बिल्कुल नहीं है, यह मैं दावे के सब कह रहा हूं.